नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश तिवारी, Mission Institute Prayagraj के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, लोगों का एनालॉजी टॉपिक चल रहा था। एनालॉजी टॉपिक में हम लोगों ने शब्दों पर आधारित प्रश्न किया था, उसके बाद हम लोगों ने आ, अंकों पर आधारित किया था और आज हम लोग बड़े महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट पर आ चुके हैं जो कि सेट आधारित क्वेश्चन, जो कि क्या है, सेट आधारित क्वेश्चन है। और सेट आधारित क्वेश्चन भी बहुत पेपर में बनता है, बहुत पूछा जाता है। तो चलिए, सेट आधारित प्रश्नों को करने का जो नियम होता है, जैसे दिए गए तीन अंकों में एक नियम बनता है, उस नियम को आपको समझना हो। जैसे दिया है सात, छियालीस और तीन सौ चालीस, इन तीनों अंकों में एक नियम आपको समझना हो। अगर तीनों अंकों में कोई नियम आप बनाते हो, वैसा ही नियम आपको दिए गए सेट में से किसी एक सेट में मिलना चाहिए। तो ये है आपका एनालॉजी। जैसे यहां पर सात छियालीस, सात देखा फिर छियालीस, छियालीस तो बहुत बड़ा है, तीन सौ चालीस और बड़ा। अब सात से इसको लिंक करने का प्रयास करिए। आप कहोगे सर सात का वर्ग तो होता है उनचास, उनचास में सात के वर्ग में हमने तीन घटा दिया, सात का वर्ग उनचास में तीन घटा दिया छियालीस, तो सात के घन में तीन घटा देंगे, सात का घन तीन सौ तिरालीस होता है, में तीन घटा दिया। अब ऐसा ही विकल्प आपको देखना है। चार का वर्ग बिल्कुल नहीं बनेगा, ये वाला बन जाएगा। पांच का वर्ग पच्चीस में तीन घटा दिया लेकिन आगे नहीं बनेगा। ये देखिए तीसरा वाला बन रहा है, सी वाला ऑप्शन, पंद्रह दो सौ बाईस और तैंतीस बहत्तर। तो आप यहां पर लिखोगे पंद्रह का वर्ग माइनस तीन, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस, तीन घटा दिया दो सौ बाईस, पंद्रह का घन माइनस तीन, पंद्रह का घन तैंतीस सौ पचहत्तर, तीन घटा दिया तैंतीस सौ बहत्तर। तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? आपका जवाब सी ऑप्शन। आपका जवाब क्या हो जाएगा? आपका जवाब सी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला सवाल। देखिए ये दिया है तेईस, तेईस, उनसठ और अठारह। तो अब तेईस, उनसठ, अठारह में आपको एक लिंक ढूंढना है। तेईस के जो अंक हैं दो और तीन, दो और तीन का जोड़ आपको मिल जाएगा पांच। इसी तरह से अठारह में एक और आठ का जोड़ आपको मिल जाएगा क्या, अब ऐसा विकल्प आपको देखिए ये सी में दिखाई दे रहा है, इकहत्तर, तिरासी और इक्कीस। इकहत्तर के अंक सात और एक, सात और एक का जोड़ किया तो क्या पाए? आठ। तेईस के अंक दो और एक का जोड़ किया तो क्या पाए? तीन। आपका जवाब क्या हो गया? सी। ये आपको कहाँ दिखाई दे रहा है? ये आपको सी ऑप्शन। आई होप आपको बात समझ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने, दिया गया है छः, दो, छः और बयालीस, दो, छः और बयालीस, दो, छः और इसको जब आप करने जाओगे तो आप कहोगे सर दो का वर्ग प्लस दो के बराबर छः, छः का वर्ग प्लस छः के बराबर, तो फिर ऐसा मिलता जुलता ऑप्शन पहले में ही दिखाई दे रहा है, एक का वर्ग प्लस एक बराबर होगा और दो का वर्ग प्लस दो बराबर होगा। तो ये आपको पहले ही ऑप्शन। आपका मेन काम क्या है? आपका मेन काम है दिए गए सेट के अंकों को बैठाना। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। देखिए ये सवाल थोड़ा सा अलग है, मैं आपको समझाता हूं। दिया है सोलह, अट्ठासी और दो सौ छियानवे, सोलह, अट्ठासी और दो सौ छियानवे। अगर इसमें हम आठ से भाग देते हैं, आठ दूनी सोलह, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, आठ त्रिक चौबीस, आठ सत्ते छप्पन, तो रेशियो होगा two is to eleven is to thirty seven. अब ऐसा मिलता जुलता ऑप्शन आपको देखिए यहां पर बारह, छाछठ और दो सौ, तो छह से भाग दे दिया, छह दूनी बारह, ग्यारह छह छाछठ, और छह से भाग दिया, छह त्रिक अठारह सैंतीस। ये आपका जवाब, ये आपका जवाब जाएगा two is to eleven is. Next सवाल ये रहा आपके सामने। देखिए दिया है दस इस टू पचास इस टू बारह सौ। अब इन तीनों अंकों में कोई ना कोई आपको नियम फाइंड करना। दस और पचास, तो दस में पाँच से गुणा होने पर भी पचास बनता है, दस का वर्ग सौ होता है, सौ का आधा होने पर भी पचास बनता है। देखिए दस का वर्ग बटा दो, दस का वर्ग सौ, सौ का आधा किया तो पचास। इसी तरह से पचास का वर्ग बटा दो, पचास का वर्ग पच्चीस सौ, आधा किया तो साढ़े बारह सौ। अब ऐसा मिलता जुलता ऑप्शन देखिए पहले में ही है, चार आठ और बत्तीस, तो चार का वर्ग बटा दो, चार का वर्ग कितना होता है सोलह, आधा कर दिया आठ, आठ का वर्ग बटा दो, आठ का वर्ग चौंसठ, आधा कर दिया। आपको किस ऑप्शन में? पहले ही ऑप्शन में। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दिया है सात सत्रह पचासी और चार सौ पच्चीस, सत्रह पचासी और चार सौ पच्चीस, सत्रह गुणे पाँच, सत्रह पचे पचासी और पचासी गुणे पाँच, पाँच पचे पच्चीस, पाँच अठे चालीस, तो मल्टीप्लाई पाँच और मल्टीप्लाई, केवल पाँच पाँच से गुणा किया गया है। तो सी ऑप्शन देखिए, इक्कीस में पाँच से गुणा किया एक सौ पाँच, एक सौ पाँच में पाँच से गुणा किया इक्कीस, एक सौ पाँच और पाँच सौ पच्चीस, तो इक्कीस गुणे पाँच एक सौ पाँच और एक सौ पाँच गुणे पाँच पाँच सौ, तो ये आपका जवाब क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके सामने, दिया है चार सड़सठ और बीस, चार सड़सठ और बीस। आप क्या कर सकते हो, यहां कर सकते हो चार का क्यूब प्लस तीन, तो चार का क्यूब चौंसठ, तीन जोड़ दिया सड़सठ, फिर आगे चार से अगली संख्या पांच मल्टीप्लाई, भाई चार का क्यूब चौंसठ, तीन जोड़ दिया सड़सठ, और चार से अगली संख्या पांच में गुणा चार पांच। उसी तरह से अब देखिए ऑप्शन ये देखिए ये दिया है बी ऑप्शन, तीन तीस और बारह, तीन तीस और बारह। अब आप कहेंगे तीन का क्यूब प्लस तीन और तीन से अगली संख्या चार से मल्टीप्लाई कर दिया तो हो गया कितना बारह, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके सामने, दिया है छब्बीस, बासठ और एक सौ चौबीस। यहाँ पर बासठ नहीं बल्कि तिरसठ होना चाहिए। तो अब आपका जो पैटर्न बनेगा तीन का क्यूब माइनस तीन, चार, हाँ सॉरी, तीन का क्यूब माइनस तीन नहीं, तीन का क्यूब माइनस एक, तीन का क्यूब माइनस एक, चार का क्यूब माइनस एक, पाँच का क्यूब एक। यहाँ पर चार का क्यूब माइनस एक, पाँच का क्यूब माइनस एक और छः का क्यूब। ये आपका जवाब क्या हो जाएगा? आपका जवाब क्या हो जाएगा? एक सवाल ये रहा आपके सामने। दिया है छः, अठारह और एक सौ बासठ। छः, अठारह और एक सौ बासठ। ध्यान दीजिएगा, छः का वर्ग बटा दो, छः का वर्ग छत्तीस, छत्तीस का आधा अठारह का वर्ग बटा दो, अठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस और आधा कर दिया। अब ऐसा ऑप्शन देखिए, ये डी ऑप्शन में दिया है, चार का वर्ग बटा दो किया तो आठ आ गया और आठ का वर्ग बटा दो किया आ गया। ये आपको कहाँ दिखाई दे रहा है? ये आपको डी ऑप्शन। आई होप आपको समझ। अगले सवाल की तरफ रुख करते हैं। देखिए बहुत ही प्यारा सवाल है ये, और मैंने देखा है पिछले दो तीन वर्षों में इस पैटर्न का सवाल कई बार पेपर में पूछा गया है। तो ध्यान दीजिएगा क्या बन रहा है। जैसे दिया है ग्यारह सत्तावन और आठ, ग्यारह सत्तावन और ग्यारह का वर्ग माइनस आठ का, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, आठ का वर्ग चौदह, ये हो जाएगा सत्तावन। अब ऐसा ऑप्शन आपको ये बी में दिखाई दे रहा है, देखिए पंद्रह, इक्यासी और बारह, पंद्रह का वर्ग माइनस बारह का वर्ग, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस और बारह का वर्ग एक सौ, दो सौ पच्चीस में एक सौ चौवालीस घटाया तो इक्यासी दे रहा है। देखिए इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, ग्यारह प्लस आठ, ग्यारह माइनस आठ, भाई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो A plus B A minus B, तो ए प्लस बी कितना हुआ, ए प्लस बी उन्नीस हुआ और ए माइनस बी तीन हुआ, उन्नीस दिया सत्तावन। उसी तरह से यहां पर भी कर सकते हैं, पंद्रह का वर्ग माइनस बारह का वर्ग, तो पंद्रह प्लस बारह और पंद्रह माइनस बारह, तो पंद्रह प्लस बारह कितना होगा सत्ताईस, और पंद्रह माइनस बारह कितना होगा तीन, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी आपका। आई होप आपको समझ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके सामने, देखिए ये सवाल थोड़ा अलग है। यहाँ पर क्या हो रहा है, इन तीनों अंकों को अगर आप जोड़िए तो आठ छः चौदह नौ तेईस, इनका जो सम बन रहा है मेरे प्यारे दोस्तों एक प्राइम नंबर बन रहा है। तो ऐसा विकल्प आप देखिए यहाँ पर पाँच तीन आठ और तीन ग्यारह, इनका जो सम बनेगा वो क्या बनेगा, एक प्राइम नंबर, और यहाँ कोई लॉजिक लगे तो आपका जवाब हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ रुख करते हैं। ये रहा आपके सामने अगला सवाल, दो चार और आठ। आप यहां पर कर सकते हो दो और चार का गुणा आठ या नहीं, हाँ तो यही तो है, दो और चार का गुणा कर दीजिए आठ हो जाए, चार और सोलह का गुणा कर दीजिए, दो गुणे चार बराबर आपको मिल गया आठ, चार गुणे सोलह बराबर आपको मिल गया आपको सी। एक सवाल ये रहा आपके सामने, देखिएगा बारह और आठ का गुणा किया, बारह और आठ का गुणा किया तो छियानवे मिल गया। तो यहाँ पर सात और नौ का गुणा कर दीजिए, सात और नौ का गुणा कर दीजिए तो आपको तिरसठ मिल, और ये आपको किस ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल ये दिया है। अब देखिए छत्तीस बहुत ही बढ़िया सवाल है, छत्तीस दस और सोलह। आप कहोगे सर छत्तीस का वर्गमूल है छः और सोलह का वर्गमूल है चार, छः और चार को जोड़िए दस। अब ऑप्शन जिनके वर्गमूल निकल रहे हैं ये देखिए सी वाला इक्यासी ग्यारह और चार, इक्यासी का वर्गमूल नौ और चार का वर्गमूल दो, दो और नौ को जोड़ा तो आपको क्या मिल गया ग्यारह, और ये आपको किस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ये आपको सी ऑप्शन में। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं। ये दिया है दो छः और बत्तीस, दो छः और बत्तीस, दो और छः का जोड़ आप आठ कर लो और आठ में चार से गुणा कर दो, ऑप्शन आपको क्या मिलेगा, आप ऐसा कर लो दो प्लस छः, छः में दो घटाओ चार, आठ गुणे चार बत्तीस आपका, और फिर नौ बारह और तिरसठ, नौ और बारह का जोड़ और बारह में नौ घटाया तो तीन, तो इक्कीस गुणे तीन हो जाएगा तिरसठ। ये आपको कहाँ।
ये आपको कहाँ मिलेगा? ये आपको डी ऑप्शन में। चलिए अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो दिया है आपको पाँच आठ उनतालीस, पाँच आठ और उनतालीस दिया है। इसको भी आप वैसे ही कर सकते हो, आठ पाँच तेरह तिया उनतालीस। देखिए आठ प्लस पाँच और आठ माइनस पाँच, आठ प्लस पाँच तेरह, आठ माइनस पाँच उनतालीस। अब ऐसा विकल्प ये दिया है नौ बारह और तिरसठ, तो आप क्या करोगे, बारह प्लस नौ और बारह माइनस नौ, बारह प्लस नौ कितना हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, इक्कीस, बारह माइनस नौ इक्कीस दिया तिरसठ, आपका जवाब तिरसठ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर दिया है इकतीस अठारह और सात, इकतीस अठारह और सात, इकतीस और अठारह को जोड़ लीजिए उनचास, और उनचास का जब वर्गमूल निकालोगे कितना आ जाएगा, सात। अब ऐसा ही ऑप्शन ये देखिए पहला ही दिया, नब्बे चौवन और बारह, तो नब्बे और चौवन को जोड़ा तो एक सौ चौवालीस आया। एक सौ चौवालीस का जब वर्गमूल किया, ये बारह आपको कहाँ दिखाई दे रहा है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। छब्बीस, एक सौ चौवालीस और अठारह, तो देखिए छब्बीस, एक सौ चौवालीस और अठारह, तो छब्बीस और अठारह का अंतर कितना हो जाएगा, और इसमें अठारह में हमने आठ से गुणा कर दिया, अठारह अट्ठे। अब ऐसा ही ऑप्शन देखिए सी वाला दिया, इक्कीस, एक सौ आठ और बारह, तो इक्कीस और बारह का अंतर नौ, और लास्ट वाला नंबर क्या है बारह, बारह नौया एक सौ आठ। तो आपका जवाब क्या हो जाएगा, आपका जवाब क्या हो जाएगा, देखिए दिया है बारह अड़तालीस और आठ, बारह अड़तालीस और आठ, बारह और अट्ठे छियानवे, छियानवे का आधा कर दिया।
या तो इसको आप ऐसे कर सकते हो भाई, बारह अड़तालीस और आठ को आप ऐसे कर सकते हो, बारह और आठ का अंतर चार और आठ में चार से गुणा, आठ में ना कर पाओ तो बारह में तो कर सकते हो, बारह और चार का गुणा, बारह और आठ का अंतर चार, बारह में चार से गुणा, और फिर ये देखिए सी ऑप्शन दिया बन जाएगा पंद्रह पैंतालीस और बारह, पंद्रह और बारह का अंतर तीन और पंद्रह में तीन से गुणा, ये आपका जवाब क्या हो जाएगा? आपका जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन। अगले सवाल की तरफ रुख करते हैं। दिया है पच्चीस, बीस और सोलह। देखिए पच्चीस, बीस और सोलह, पच्चीस का वर्गमूल हो जाएगा पाँच, सोलह का वर्गमूल हो जाएगा चार, पाँच और चार का गुणा कर दिया आगे। इसी तरह से अगर आप ऑप्शन लेते हो ये, अब यहाँ पर देखिए इस सवाल में बच्चे अक्सर धोखा खाते हैं, मुझसे कहते हैं सर इसको मिलेगा ही नहीं, ये तो गलत। तो देखिए गलत बिल्कुल नहीं, बत्तीस, सोलह और आठ, देखने का केवल नजरिया है मेरे प्यारे दोस्तों। अब बत्तीस का वर्गमूल निकलेगा नहीं, वहीं पर उनके होश उड़ जाते हैं। तो बत्तीस का अगर आप वर्गमूल निकालोगे तो आप कहोगे सर ये तो चार रूट, ये क्या हो जाएगा भाई, चार रूट टू हो जाएगा। और आठ का वर्गमूल निकालोगे दो रूट टू हो जाएगा। अब इन दोनों का गुणा करिए, चार और दो का गुणा आठ और रूट टू रूट टू का टू, तो आठ दूनी सोलह ही तो दिया है। तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? I hope आपको बात समझ, I hope आपको बात समझ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने, देखिए दिया हुआ है चौदह, चौबीस और चौरासी, चौदह, चौबीस और चौरासी। देखिएगा अगर हम चौदह गुणे आधा बटे आधा और चौबीस बटे आधा कर दें तो चौरासी मिल जाए। सात गुणे बारह, बारह सत्ते चौरासी। तो हम अट्ठारह बटे दो, तीस बटा दो कर दें तो एक सौ पैंतीस मिल जाएगा। नौ गुणे पंद्रह, पंद्रह नवैया, ये आपका जवाब क्या हो जाएगा? आपका जवाब ये हो जाएगा। I hope आपको समझ। बहुत बढ़िया सवाल है। शुरुआत के दोनों अंकों को बटा दो बटा दो करके मल्टीप्लाई कर दिया तो तीसरा नंबर। देखिए नियम ही आपको ढूंढना है, सेट में आपको नियम ही ढूंढना है।
अगला सवाल देख, देखिए यहां पर दिया है ग्यारह, सत्रह और दो सौ चार। ये बढ़िया सवाल है। ग्यारह और सत्रह दोनों छोटे नंबर है, दो सौ चार बहुत बड़ा नंबर है। अब आप क्या करोगे, अब आप अगर ग्यारह और सत्रह का गुणा भी करते हो तो सत्रह दहम एक सौ सत्तर और सत्तासी आ जाएगा, और एक सौ सत्तासी दो सौ चार में कितने का अंतर है, चलो देख, ग्यारह गुणे सत्रह करेंगे तो एक सौ सत्तासी। अब एक सौ सत्तासी से हमें पहुंचना है कहां पर, दो सौ चार पर। तो एक सौ सत्तासी में अगर हम सत्रह जोड़ देंगे तो हमें दो सौ चार। अब ऐसा मिलता जुलता ऑप्शन देखिए सी में, बारह, इक्कीस और दो सौ, बारह और इक्कीस का गुणा करिए, बारह एकम बारह, दो, बारह दूनी चौबीस और पच्चीस, दो सौ बावन। हमें चाहिए कहाँ दो सौ तिहत्तर, तो फिर इक्कीस जोड़ दिए, बिल्कुल बन रहा है दो सौ। जो पैटर्न आपका यहां पर बना, ये देखिए वही पैटर्न आपका, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा बाईस का सी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने, दिया है बावन, अड़तालीस और चौंसठ। बावन, अड़तालीस और चौंसठ। तो बावन और अड़तालीस का जो अंतर है मेरे प्यारे दोस्तों चार, और चार का क्यूब। इसी तरह से इस ऑप्शन को लीजिए, बानवे, नब्बे और आठ। बानवे और नब्बे का अंतर दो, दो का क्यूब। ये आपका जवाब क्या हो, ये आपका जवाब क्या हो जाएगा? आई होप आपको समझ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये दिया है, ये भी बढ़िया सवाल है, ध्यान दीजिएगा। दिया है दो, इकतालीस और सात। तो यहां पर सात का वर्ग माइनस दो का घन, सात का वर्ग कितना होगा उनचास, दो का घन कितना होगा, तो उनचास में हम आठ घटाएंगे तो हमें कितना मिल जाएगा इकतालीस। अब ऐसा ही विकल्प देखिए ये दिया है चार, सत्तावन और एक सौ ग्यारह, ग्यारह सॉरी ग्यारह का वर्ग माइनस चार का, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, चार का घन चौंसठ, एक सौ इक्कीस में चौंसठ हमने घटा दिया, कितना मिल गया सत्तावन। ये आपका जवाब क्या हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ देख, नेक्स्ट सवाल ये दिया है आपके सामने, दिया है छः बयालीस और अठारह सौ। देखिए छः का वर्ग प्लस छः, छः का वर्ग छत्तीस, छत्तीस में छः जोड़ दिया बयालीस आ गया। अब देखिए बयालीस का वर्ग, बयालीस का वर्ग कितना होगा भाई? बयालीस गुणे बयालीस, बयालीस दूनी चौरासी, चार हासिल आठ, बयालीस अट्ठे एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ और आठ सौ छिहत्तर, सत्रह सौ चौंसठ। और आपको कहाँ है? आपको पहुँचना है अठारह सौ। तो एक काम और कर सकते हैं, बयालीस गुणा तीन, तो बयालीस गुणा तीन कितना हो जाएगा? एक सौ छब्बीस, चौंसठ और छब्बीस नब्बे, अठारह सौ, ये आपका बचा। ठीक है, देखिए बहुत बढ़िया सवाल है। छः का वर्ग प्लस छः बराबर बयालीस हो गया, लेकिन बयालीस का वर्ग प्लस बयालीस गुणा तीन, तो बयालीस का वर्ग सत्रह सौ चौंसठ, बयालीस गुणा तीन एक सौ छब्बीस, ये जोड़ दिया तो कितना मिल गया? ये जोड़ दिया तो मिल गया अठारह सौ नब्बे, ये जोड़ दिया तो कितना मिल गया? अठारह सौ। अब ऐसा ही विकल्प आपको कहाँ मिलेगा? कि बी वाले ऑप्शन देखिएगा, दो छः और चौवन, दो छः और वन, तो दो छः और चौवन को आप किस तरह से परिभाषित करोगे, ध्यान दीजिएगा। दो छः और चौवन को आप किस तरह से परिभाषित करोगे? दो का वर्ग प्लस दो बराबर हो गया छः, और छः का वर्ग प्लस छः गुणा तीन, छः का वर्ग कितना हो गया छत्तीस, छः गुणा तीन अट्ठारह, ये आपको मिल जाएगा चौवन। यही पैटर्न आपको बी ऑप्शन में, यही पैटर्न आपको कहाँ मिल जाएगा? बी ऑप्शन। तो अगले सवाल की तरफ रुख करते हैं। अगला सवाल देखिए आपके सामने ये है, दिया गया है सात सौ नवासी और पाँच सौ एक। तो सात सौ नवासी, पाँच सौ एक और छह सौ पैंतालीस, तो सात सौ नवासी और पाँच सौ एक को जोड़ लेते हैं, नौ एक दस, नौ सात पाँच बारह, बटे दो कर दिया तो छः सौ पैंतालीस, छः सौ पैंतालीस मतलब इन दोनों का जोड़ बटा दो, इन दोनों का जोड़ बटा दो कर दिया तो हमें जवाब मिल गया। अब ऑप्शन कौन सा होना, चलिए ऑप्शन होगा जरूर।
इनको दोनों को जोड़िए, इनको दोनों को जोड़ेंगे तो सात छः तेरह सौ का आधा, सात पाँच बारह सौ, नहीं ये भी पाँच चार नौ, चार सौ, चार सौ पचपन प्लस पाँच सौ तिहत्तर, दोनों को जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ, सात पाँच बारह, तो नौ सौ सात पाँच बारह, पाँच चार नौ एक दस, एक हज़ार अट्ठाईस का आधा करेंगे तो बिल्कुल पाँच सौ चौदह। ये आपको बी वाले ऑप्शन में मिल जाएगा कि चार सौ पचपन, पाँच सौ तिहत्तर और पाँच सौ चौदह। तो इन दोनों को जोड़ा बटा दो कर, दोनों को जोड़ा तो हमें कितना मिल गया, एक हज़ार अट्ठाईस का आधा कर दिया तो पाँच सौ। और ये आपको किस ऑप्शन में मिल रहा है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने सवाल। अगला सवाल दिया है, बहुत बढ़िया सवाल ये भी है, तेरह, सत्रह और चार सौ बयालीस। तो मेरे प्यारे दोस्तों तेरह और सत्रह का आप गुणा करिए तो होता है दो सौ इक्कीस और इसका डबल कर दीजिए तो हो जाएगा चार सौ बयालीस। अब आगे देखिए, ये बी वाला ऑप्शन आपको दिया है, अट्ठारह और पंद्रह का गुणा करिए तो हो जाएगा दो सौ सत्तर और डबल कर दीजिए पाँच सौ चालीस। ये आपका जवाब बी ऑप्शन, ये आपका जवाब कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल की तरफ रुख करते हैं। नेक्स्ट सवाल ये दिया है, दिया है पंद्रह, उनचास और दो सौ एक। अब आप क्या करेंगे, पंद्रह गुणे तीन प्लस चार, पंद्रह गुणे तीन पैंतालीस, चार जोड़ दिया और उनचास गुणे चार प्लस पाँच, उनचास गुणे चार एक सौ छियानवे, पाँच जोड़ा तो अब ऐसा ऑप्शन आपको ये दिखाई दे, उनतीस इक्यानवे तीन सौ। अब आप क्या करेंगे, उनतीस गुणा तीन सत्तासी, चार जोड़ दिया इक्यानवे, इक्यानवे गुणा चार प्लस पाँच तीन सौ, इक्यानवे गुणा चार तीन सौ चौंसठ, पाँच जोड़ दिया तो तीन। आपका जवाब। नेक्स्ट सवाल की तरफ रुख करते हैं। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके दिया है तीन छः और तीस, तीन छः और तीस, इसको आप क्या कह सकते हो? इसको आप कह सकते हो सर तीन छः और जो तीस दिया है, तीन का वर्ग माइनस तीन तो छः हो गया और छः का वर्ग माइनस छः तो तीस हो गया। ऐसा ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा? ऐसा ऑप्शन आपको ये मिल चार बारह और एक सौ तीस, इसको लिख सकते हो चार का वर्ग माइनस चार तो हो गया बारह और बारह का वर्ग माइनस बारह तो हो गया, ये आपको बी। नेक्स्ट सवाल आपका क्वेश्चन नंबर तीस, देखिए दिया हुआ है नौ, दो सौ सत्रह और आठ। यहाँ क्या लिख सकते हैं? नौ का क्यूब माइनस आठ का, नौ का क्यूब सात सौ उनतीस और आठ का क्यूब पाँच सौ, तो ये हो जाएगा दो सौ। ऐसा ऑप्शन आपको कहीं मिलेगा? बिल्कुल डी ऑप्शन में। चार सैंतीस और चार का क्यूब माइनस तीन का चौंसठ माइनस बाईस, ये बराबर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्त? सैंतीस। आई होप आपको समझ। तो ये आज हम लोगों का एनालॉजी पर सेट पर आधारित क्वेश्चन था, क्योंकि ये तीस प्रश्नों की श्रृंखला थी, इसको आज हम पूरा करते हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।